हेलो एवरीवन आएम डॉक्टर युक्ति गौड वर्किंग इट नीलकंट आईवीफ सेंटर उदैपुर आईए आज हम डिसकर्स करते हैं कि महिला के माँ बनने की सही उम्र क्या होती है और अगर महिला की उम्र जादा हो तो उसे कंसीव करने में क्यों प्रॉब्लम आती हैं आजकर महिलाएं अपने करियर, अपनी पढ़ाई और अपनी फ्रीडम को प्रिफरेंस देती हैं और इन सब चक्करों में वो अपनी फैमिली प्लानिंग के बारे में सोचना कम कर देती हैं महिलाओं को ये ध्यान होना चाहिए कि जैसे जैसे महिला की उम्र बढ़ती जाती ह उनके conceive करने की chances कम होने लगती है साथ ही साथ अगर conceive हो भी जाता है तो अधिक उम्र में महिला में abortion का भी खत्रा बढ़ जाता है हर महिला यह जानना चाहती है कि महिला में pregnancy होने के लिए best age कौन सी होती है महिला के लिए 25 से 35 साल की age सबसे best मानी जाती है क्योंकि महिला में के समय ही निर्धारित हो जाती है और हर महावारी के समय अंडो का खर्च होना शुरू हो जाता है जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है महिला में अंडो की quality और quantity दोनों में कमी आने लगती है क्या होता है age पढ़ने के साथ में 25 से 35 साल की उम्र जो की best मानी जाती है क्योंकि उस समय अंडो की quality और quantity अपने peak पर होती है परन्तु जैसे ही महिला की उम्र 35 के आसपास आने लगती है उसके अंडो की quality में कमी आने लगती है और 40 की उम्र होने तक महिला में मिनोपॉस की स्थती होने लगती है और मिनोपॉस की स्थती होने के बाद महिला का naturally conceive करना मुश् भी जादा होता हैं एसा नहीं है कि कम उम्र में कोई तकलीफ नहीं होती है कुछ diseases ऐसी हैं जो कि एंडों की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को कम करती हैं जिसके कारण कुछ मैलाओं में कम उम्र में भी गन्सीव करने में प्रॉबलम होती हैं जैसे PCOD, एडिनोमायोसिस एंडोमेट्रोसिस और ब्लॉक्ट ट्यूब के कंडिशन में भी महिला को नेचुरली कंसीव करने में प्रॉबलम होती है अगर आपकी उम्र भी 35 से ज्यादा हो गई है और आपके प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है या फिर शादी को एक साल से ज्यादा हो ग कॉंटिक कर सकते हैं